नमस्कार साथियों, Apni University के इस अपने प्लेटफॉर्म पे आप सभी का स्वागत है। आज अपन स्कूल व्याख्याता जो 2024 की ये भर्ती आने वाली है उसके बारे में डिटेल से डिस्कशन करेंगे, जिसमें अपन देखेंगे कि पद कितने आने वाले हैं, क्या इसकी योग्यता है। बार बार पूछा जाता है कि सर एमए के साथ इसका पेपर दे सकते हैं क्या, बीएड फाइनल ईयर के साथ में, तो इसकी पूरी क्वालिफिकेशन है, इसके बारे में चर्चा करेंगे। और इसका सिलेबस है, किस तरीके का इसका सिलेबस है, पेपर फर्स्ट है उसमें क्या क्या चीज़ शामिल हुए हैं और जो चेंजेज किए गए हैं आरपीएससी के द्वारा, पेपर सेकंड से पेपर फर्स्ट के अंदर कुछ पार्ट ऐड किया गया है, उसके बारे में भी अपन चर्चा करेंगे। मतलब इसका पेपर पैटर्न है उसके बारे में भी चर्चा करेंगे। तो पूरा विस्तार से ये डिटेल्ड वीडियो है, जो आप आगे अपनी तैयारी शुरू करने वाले हो उनके लिए एक महत्वपूर्ण जानकारी और एक स्ट्रेटेजिक वीडियो होने वाला है, आपके लिए काफी हेल्पफुल होगा। इसको अपन शुरू करते हैं। मैं वीडियो की शुरुआत करूं उससे पहले आपको एक बात बता देता हूं कि रोज आ, मतलब आज वीडियो बन रहा है, कल से अपनी एक सीरीज स्टार्ट होगी, आगाज सीरीज स्टार्ट होगी। उस आगाज सीरीज में ये निःशुल्क होगी, यूट्यूब के ऊपर होगी। यूट्यूब के ऊपर रोज सेवन सेवन पी एम, रोज सात बजे सेवन पी एम आपकी रोज यूट्यूब पे यूट्यूब पे Apni University का जो यूट्यूब चैनल है इसी के ऊपर ये निःशुल्क आगाज सीरीज शुरू होगी, जिसके अंदर अपन मैनेजमेंट, एजुकेशन मैनेजमेंट वाला पार्ट है उसको अपन एक एक कर, आ, करके करेंगे, जिसके 10 से 11 क्वेश्चन आते हैं आपके पेपर फर्स्ट के अंदर। इसको अपन शुरू करेंगे। तो रोज आप सात बजे आना ना भूलें, इसके बारे में अपन शुरुआत करते हैं। इसके अलावा एक इंफॉर्मेशन और है, अपना एक तपस्वी बैच है जो कि Apni University का एप्लीकेशन ऐप है उसके ऊपर चल रखा है, वो आप ज्वाइन कर सकते हो, जिसके अंदर पूरा कंप्लीट कोर्स है वो कवर करवाया गया है। साथ में इसके साथ टेस्ट सीरीज है वो भी इंक्लूड की गई है। तो आप तपस्वी बैच पेपर फर्स्ट के लिए जो एक बेहतरीन टीम है उसके द्वारा करवाया जा रहा है, सभी के सभी लोग हैं वो वेल क्वालिफाइड और एक्सपीरियंस वाले लोग हैं, उनके द्वारा करवाया जा रहा है। तो आप ये देख सकते हो। इसके लिए आपको Apni University का ऐप डाउनलोड करना पड़ेगा, वहां पे जाके जो तपस्वी बैच स्कूल व्याख्याता है उसके अंदर ये तपस्वी बैच है ये ज्वाइन कर सकते हो। किसी प्रकार का आपको डाउट होता है तो इन नंबरों पे आप कॉल करके संपर्क भी कर सकते हो। अब करते हैं अपन शुरुआत। देखो स्कूल व्याख्याता की मैं आपको बात बताऊं, स्कूल व्याख्याता की बताऊं मैं आपको, सबसे पहले अपन इसका पैटर्न देखते हैं। सिलेबस क्या है, सिलेबस में क्या क्या चीज पूछी जाती है, इसका पैटर्न क्या है उसके बारे में देखते हैं। इसके दो पेपर होते हैं, एक फर्स्ट पेपर होता है और एक सेकंड पेपर होता है। ठीक है, जो फर्स्ट पेपर होता है वो होता है जीके का, ये किसका होता है, जीके का। और जो सेकंड पेपर होता है वो सब्जेक्ट का।
ठीक है। सब्जेक्ट यानी आपने जिस सब्जेक्ट से पोस्ट ग्रेजुएशन की है वो ज्योग्राफी हो सकता है, इकोनॉमी हो सकता है, पॉलिटी हो सकता है, हिस्ट्री हो सकता है, कोई भी अपना सब्जेक्ट होता है। फ़र्स्ट पेपर होता है उसके अंदर अब तक, फ़र्स्ट पेपर के अंदर अब तक हैं वो आते गए हैं कितने, पचहत्तर क्वेश्चन आते गए हैं, पचहत्तर क्वेश्चन है और ये कितने हैं, डेढ़ सौ मार्क्स के, ठीक है। इधर क्या है, इधर आते हैं डेढ़ सौ क्वेश्चन और तीन सौ मार्क्स के, और तीन सौ मार्क्स के, ठीक है। दोनों के अंदर ही नेगेटिव मार्किंग है, ठीक है, दोनों के अंदर नेगेटिव मार्किंग है। नेगेटिव मार्किंग कितनी है, वन थर्ड है, ठीक है। इसके अंदर क्या होता है कि जो डेढ़ सौ क्वेश्चन आते हैं उसमें अब तक 120 प्लस 30 क्वेश्चन, 120 प्लस 30 क्वेश्चन का मतलब क्या हुआ, 30 क्वेश्चन होते हैं वो साइकोलॉजी और आईसीटी के क्वेश्चन आते हैं और 120 क्वेश्चन है वो आपके सब्जेक्ट के आते हैं। यहां पे जो पचहत्तर क्वेश्चन आते हैं इन पचहत्तर क्वेश्चन को अब तक 11 यूनिट के अंदर बांटा हुआ था, मतलब ये 11 यूनिट के अंदर बंटे हुए हैं। और वो 11 यूनिट कौन कौन सी हैं जो इसके अंदर जीके के अंदर पूछी जाती हैं, उस यूनिट की मैं बात करूं तो उसके अंदर एक आता है हिस्ट्री, एक आता है पॉलिटी, इंडियन पॉलिटी, एक आता है राजस्थान की ज्योग्राफी, एक आता है करंट अफेयर, इसके अलावा इसके अंदर साइंस पूछा जाता है, इसके अलावा हिंदी, इंग्लिश, मैथ्स, रीजनिंग, स्टैटिस्टिक्स और इसके अलावा एक पूछा जाता है एजुकेशन मैनेजमेंट। ये पार्ट है। टोटल कितना हो गया, एक दो तीन चार पाँच छह सात आठ नौ दस और ग्यारह। अब तक इसके अंदर ग्यारह यूनिट पूछी जाती हैं टोटल फ़र्स्ट पेपर के अंदर। और जो फ़र्स्ट पेपर होता है इसके अंदर एक चीज और कंपलसरी लगा हुआ है कि 40% मार्क्स हैं वो आपके लाने अनिवार्य हैं। यदि आप फ़र्स्ट पेपर के अंदर 40% मार्क्स नहीं लेके आते हो तो आपका सेकंड पेपर चेक ही नहीं होगा। सेकंड पेपर में आप कितने मार्क्स आओ आपका चेक ही नहीं होगा। लेकिन अभी आरपीएससी ने एक बड़ा बड़ा बदलाव किया था और वो बदलाव ये किया था कि ये जो 30 नंबर का साइकोलॉजी और आईसीटी आता है, जिसमें से आईसीटी तो यही रह गया लेकिन साइकोलॉजी वाला पोर्शन है वो किसमें कर दिया, इसके अंदर ऐड कर दिया। क्या करा, साइकोलॉजी।
जो साइकोलॉजी वाला पोर्शन है वो क्या कर दिया, इसके अंदर ऐड कर दिया है। इस चीज को आपको ध्यान रखना है। यहां तक क्लियर है एकदम से। अपन ने देखा फर्स्ट पेपर है जीके वाला, सेकंड पेपर सब्जेक्ट का। सब्जेक्ट के अंदर डेढ़ सौ क्वेश्चन, डेढ़ सौ क्वेश्चन में से एक सौ बीस क्वेश्चन सब्जेक्ट के, तीस क्वेश्चन साइकोलॉजी और आईसीटी के। इधर अपन ने देखा पचहत्तर क्वेश्चन डेढ़ सौ मार्क्स के, जिसके अंदर वन थर्ड दोनों तरफ नेगेटिव मार्किंग है, लेकिन फर्स्ट पेपर के अंदर फोर्टी परसेंट मार्क्स लाना अनिवार्य होता है। फर्स्ट पेपर के अंदर टोटल अब तक ग्यारह यूनिट थी, जिसमें हिस्ट्री, हिस्ट्री के अंदर राजस्थान की भी है, इंडिया की भी है, कल्चर है इंडिया का और राजस्थान का कल्चर है। इंडियन पॉलिटी पूछा जाएगा, राजस्थान की ज्योग्राफी पूछी जाएगी, करंट अफेयर पूछा जाएगा। इसके अलावा जनरल साइंस पूछी जाएगी, Hindi, English, mathematics, reasoning, statistics और एजुकेशन मैनेजमेंट। अब उसके अंदर ऐड कर दिया अपन ने साइकोलॉजी वाला पोर्शन है, इधर से लाके इधर यहाँ पे ऐड कर दिया। अब इस ये कितने क्वेश्चन आएंगे, कितने मार्क्स के आएंगे, देखो अभी तक आरपीएससी ने इसके बारे में कोई क्लियर नहीं बताया है, लेकिन जिस प्रकार से ये इतना पोर्शन जोड़ा है उस हिसाब से मोस्ट प्रोबेबली अपन एक्सपेक्टेशन कर सकते हैं कि इसके अंदर सौ क्वेश्चन पूछे जाएंगे। अब अब इसके अंदर सौ क्वेश्चन पूछे जाएंगे, तो क्या इधर क्वेश्चनों की संख्या डेढ़ सौ से कम होगी? पता नहीं है, पता एग्जैक्ट इधर भी नहीं है, लेकिन इधर बारह यूनिट जोड़ने के बाद में एक यूनिट के क्वेश्चन एक तरह से पांति नहीं आएंगे कहीं तो, तो इसको सौ क्वेश्चन करने पड़ेंगे। तो मोस्ट प्रोबेबली इसके अंदर सौ क्वेश्चन आने वाले हैं, उधर एक सौ बीस भी रह सकते हैं और डेढ़ सौ भी रह सकते हैं। वो अभी नोटिफिकेशन आएगा तब पता चलेगा, लेकिन यहां तक अपने ये बातें क्लियर होनी चाहिए। कुल मिला के ये भी हो गया कि साइकोलॉजी वाला पोर्शन फर्स्ट पेपर में जोड़ने की वजह से अब फर्स्ट पेपर का थोड़ा सा महत्व है वो पहले की तुलना में और बढ़ गया है, मतलब महत्व है वो और बढ़ गया है, इस चीज को ध्यान रखना है। यहां तक क्लियर है। अब देखते हैं अपन कि ये वाला पैटर्न है, ये अपन ने सब्जेक्ट देख लिया, देख लिया सिलेबस। अब सब्जेक्ट का सिलेबस क्या होता है? सब्जेक्ट का सिलेबस आपका जो भी सब्जेक्ट होता है उसका ट्वेल्थ लेवल तक का, ग्रेजुएशन लेवल तक का और पीजी लेवल तक का, वो सब्जेक्ट वाइज हर सब्जेक्ट का अलग अलग उन्होंने सिलेबस है वो डिवाइड कर रखा है। बहुत ही शानदार तरीके से क्लेरिफाई किया हुआ है आरपीएससी के द्वारा, तो वो आप सब्जेक्ट के अनुसार अपना तैयार कर सकते हो, अपना सब्जेक्ट का देख सकते हो। इस वाले के अंदर मैं बात करूं जनरली तो हिस्ट्री के जनरली इसके अंदर क्वेश्चन आते हैं बारह से पंद्रह क्वेश्चन आते हैं। वहीं मैं बात करूं हिस्ट्री के पॉलिटी के क्वेश्चन बात करूं तो पांच क्वेश्चन आते हैं। राजस्थान ज्योग्राफी के सात से आठ क्वेश्चन आते हैं। करंट अफेयर के क्वेश्चन आते हैं लगभग सात से आठ क्वेश्चन। साइंस के पांच क्वेश्चन आते हैं, हिंदी के पांच क्वेश्चन आते हैं, इंग्लिश के पांच क्वेश्चन आते हैं, पांच मैथ के, पांच रीजनिंग के, पांच स्टेटिस्टिक्स के, और एजुकेशन मैनेजमेंट है उसके आते हैं दस से बारह क्वेश्चन।
ये क्वेश्चनों का इसमें पूरा पैटर्न रहता है, ये क्वेश्चनों का अब तक इसका पूरा पैटर्न रहता है। तो आपको इस चीज को उसी हिसाब से आपको सब चीजों का ध्यान रखना है। अब एक दिक्कत और आ रही है कि बच्चों के 40% मार्क्स ही अब तक आ नहीं रहे हैं। बहुत से ऐसे स्टूडेंट हैं जो कि सेकंड पेपर में बहुत अच्छा स्कोर कर रहे हैं, लेकिन फर्स्ट पेपर में 40% मार्क्स ही नहीं आ रहे। आखिर क्यों, ऐसा क्यों हो रहा है? ऐसा इसलिए हो रहा है, देखो एक तो बहुत बड़ा रीजन यह है कि जो पचहत्तर क्वेश्चन देती है आरपीएससी, इन पचहत्तर क्वेश्चनों में से कम से कम आरपीएससी है वो 10-12 क्वेश्चन तो डिलीट कर देती है। और पिछली बार से पिछली बार तो हद मार दी उन्होंने, सत्रह क्वेश्चन डिलीट कर दिए। अब सत्रह क्वेश्चन डिलीट कर दिए तो एक स्टूडेंट के उन डिलीट किए उनमें से दस क्वेश्चन सही हो रहे, तो वो तो मान रहा है कि मैं फोर्टी परसेंट क्यों फोर्टी फाइव फिफ्टी परसेंट तक मैं तो उसको पार कर गया, लेकिन उसके जो दस बारह क्वेश्चन डिलीट हुए उनमें से उसके सही थे, तो वो क्या हो गया, फोर्टी परसेंट जो उसने पार करना चाह रहा था उससे बाहर हो गया। तो अपन को यहाँ पे टारगेट फोर्टी परसेंट नहीं लेके चलना है, अपना टारगेट है वो फोर्टी परसेंट नहीं होना चाहिए, अपना टारगेट बड़ा होना चाहिए। अपन यहाँ पे सेवेंटी परसेंट का टारगेट लेना चाहिए कि हम क्राइटेरिया भी क्लियर करेंगे और हमारी मेरिट में भी फर्स्ट पेपर का बहुत बड़ा रोल है साबित करेंगे, ये अपना लेना चाहिए। और ये रखना है तो तैयारी अभी से स्टार्ट करनी पड़ेगी। यदि अभी से तैयारी स्टार्ट नहीं करते हो तो लास्ट के अंदर क्या हाथ पांव फूल जाएंगे, लगेगा क्या कि यार मैं इसमें से ना इंग्लिश को छोड़ देता हूं, मैं साइंस को भी छोड़ देता हूं, फिर मन करेगा कि मैथ तो आती नहीं है, मैथ छोड़ देता हूं। तो ये आप एक एक करके एक एक करके छोड़ोगे और लास्ट में चार पांच पांच छह यूनिट पे आके टिक जाओगे। उन पांच छह यूनिट से तो आपके फोर्टी परसेंट मार्क्स भी आने मुश्किल हो जाएंगे। तो ये आपको मेथड, इस चीज को आपको ध्यान रखना पड़ेगा। यहां तक क्लियर है। उसके बाद अपन देखते हैं इसकी योग्यता क्या है। योग्यता इसके अंदर पीजी पोस्ट ग्रेजुएशन मांगता है, post graduation plus BEd, post graduation plus BEd है वो मांगता है। तो इसके लिए क्या कर सकते हो, इसके लिए एक शर्त रखी गई है First Grade के अंदर कि जब आपका एग्जाम होता है, जब आपका एग्जाम होता है उस समय आप पोस्ट ग्रेजुएशन की MA MSc MCom, MA MSc या एमकॉम के यदि फाइनल ईयर में हो, फाइनल ईयर में हो तो आप फॉर्म अप्लाई कर सकते हो, उसके लिए एलिजिबल हो, बशर्ते आपकी बीएड भी हो साथ में। तो आप फाइनल ईयर के साथ आप फॉर्म फिल कर सकते हो, लेकिन जब एग्जाम हो उस समय आपके पास फाइनल ईयर की डिग्री या उसकी मार्कशीट आपके पास से होनी चाहिए, पहली बात। सेकंड बात, यदि आपने एमए एमएससी एमकॉम कर चुके हो, आप ये कंप्लीट कोर्स कर चुके हो और बीएड के फाइनल ईयर में हो, क्या हो, बीएड के फाइनल ईयर में हो, बीएड के फाइनल ईयर में हो तो भी आप फॉर्म अप्लाई कर सकते हो, बशर्ते जब एग्जाम हो उस समय बीएड की डिग्री आपके हाथ में होनी चाहिए। ये दो चीजों का शर्तों का आप ध्यान रख सकते हो। तो आप यदि साथ में हो, एमए के साथ में, एमएससी के साथ में, एमकॉम के साथ में या बीएड के साथ में, तो ये फॉर्म अप्लाई करने के लिए आप एलिजिबल हो। और आरपीएससी का भरोसा नहीं होता है, आरपीएससी कई बार एग्जाम में काफी डिले कर देती है, तो अपन को फॉर्म तो अप्लाई करना ही है जो फाइनल ईयर में है उनको, ठीक है। तो ये एलिजिबिलिटी है, इसको आप स्पेशली ध्यान रख लेना। बाकी की योग्यताएं तो आपको पता ही है कि 21 वर्ष होनी चाहिए और इसकी जो आयु कैटेगरी वाइज इसके अंदर रिलैक्सेशन दिया गया है उस चीज का आपको पता ही है। यहां तक क्लियर है। अब बात आती है पद कितने आने वाले हैं। पद तो First Grade के अंदर लगभग 17,000 खाली है, लेकिन 17,000 पद, जितने पद खाली होते हैं उतने पद कभी आते नहीं है, ये मानकर चलो कंफर्म है। लगभग मैं आपको बताऊं आठ से आठ से दस हजार के बीच में पद आने की पूरी पूरी संभावना है। मोस्ट प्रोबेबली आठ साढ़े आठ हजार के आसपास आपकी पोस्ट आने वाली है। आठ साढ़े आठ हजार की बात करूं मैं First Grade के लिए तो बहुत होती हैं पोस्टें। यदि आप ईमानदारी से तैयारी करते हो तो आठ साढ़े आठ हजार पद हैं, वो काफी हैं आपके, यदि मेहनत अच्छी की हुई है तो। बाकी तो ये आठ साढ़े आठ हजार की जगह यदि अस्सी हजार दे देंगे और मेहनत नहीं करेंगे तो भी राजस्थान के अंदर बहुत सारे बीएड किए हुए हैं और राजस्थान से बाहर भी हरियाणा, यूपी, गुजरात वाले भी बीएड करके राजस्थान में अप्लाई कर रहे हैं, तो बाद में उससे भी कुछ नहीं होगा। लेकिन आठ हजार पोस्टें हैं वो सफिशियंट है मेरे हिसाब से। तो ये अपने पदों की बात की थी। हाँ, अब इसका नोटिफिकेशन कब आने वाला है? नोटिफिकेशन अभी बजट पेश होने वाला है। कब? 10 जुलाई को। 10 जुलाई को बजट पेश हो रहा है और बजट के अंदर सरकार को घोषणा करनी पड़ेगी, क्योंकि उससे पहले सरकार घोषणा कर चुकी है सत्तर हजार पदों की, और इन सत्तर हजार पदों में से पैंतीस हजार पद हैं वो शिक्षक भर्तियां हैं उनके लिए, जिसमें First Grade, सेकंड ग्रेड और रीट शामिल होती है। अब उनका क्लासिफिकेशन करके बजट के अंदर सरकार को घोषणा करनी पड़ेगी, क्योंकि लोकसभा चुनाव के अंदर भी प्रदर्शन दिखा दिया है राजस्थान के लोगों ने। तो ये पोस्टें हैं, 10 जुलाई को बजट के अंदर घोषणा हो जाएगी। आप घोषणा का वेट करते हो, अभी से तैयारी अपनी स्टार्ट कर सकते हो। तो ये अपन ने पूरी इंफॉर्मेशन देखी, पद देखा इसका, इसकी योग्यताएं देखी, इसका सिलेबस देखा कि क्या क्या पार्ट है, कैसे कैसे पूछा जाता है, आप देख सकते हो। ठीक है, इस चीज का आपको पुनः पता ही है कि जो अपना तपस्वी बैच चल रहा है, जिसके अंदर प्रत्येक सब्जेक्ट को अपन डिटेल से करवा रहे हैं, साथ में टेस्ट सीरीज दे रहे हैं, साथ में उसका प्रिंटेबल फॉर्मेट में आपको नोट्स प्रोवाइड करा रहे हैं। पेपर फेस्ट के लिए अपन पूरी की पूरी टीम के द्वारा तैयारी करवाई जा रही है। तो ये आप ज्वाइन कर सकते हो यदि आपने अब तक ज्वाइन नहीं किया है तो।
अभी के लिए इतना ही। Thank you, thank you very much for discussion. और हाँ, कल सात बजे तैयार हो जाना, अपन एजुकेशन मैनेजमेंट के वन बाय वन टॉपिक करने वाले हैं, एक एक करके सभी टॉपिकों को निपटाएंगे। उसके अंदर निःशुल्क आगाज बैच शुरू हो रहा है, उसके लिए तैयार हो जाना। ये देख सकते हो आप, ये अपना यूट्यूब पे रहेगा निःशुल्क आगाज बैच, स्कूल व्याख्याता के लिए निःशुल्क आगाज बैच है, उसके लिए तैयार हो जाना। एजुकेशन मैनेजमेंट है, वहां से अपन शुरुआत करेंगे कल, ठीक है। अभी के लिए इतना ही। Thank you, thank you very much for discussion. मिलते हैं कल सात बजे।